हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको ढाई मीटर कपड़े में से designer salwar की कटिंग करना बताएंगे, जिसके लिए हमने दो मीटर तो लिया है येलो वाला कपड़ा और आधा मीटर लिया है हमने ये वाला कपड़ा ब्लैक वाला। तो सबसे पहले हम अपनी इसमें से अपनी बेल्ट और उसके बाद मोहरी के लिए कपड़ा निकाल लेते हैं, जो हमारा दो मीटर कपड़ा है। और जो हम पार्ट बनाएंगे उसका उससे हम ब्लैक कपड़े से बनाएंगे, तो बहुत ही प्यारी सलवार बनेगी। तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो आज की वीडियो में कटिंग बता रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे, टू फोल्ड में बेल्ट की कटिंग करेंगे। ये कपड़े की चौड़ाई है, लंबाई है। अब हमने इसको चौड़ाई की साइड से फोल्ड कर रखा है। अब यहाँ से बेल्ट ले लेते हैं। देखिए, जैसे हमारी बेल्ट सेवन इंच की तैयार हो गई एकदम। अब उसमें हम टू इंच एक्स्ट्रा ले लेते हैं, जो लेंगे हम सिलाई के लिए, मतलब कि जो हम इसमें फोल्ड करेंगे कपड़ा। अब इसको हम इस तरीके से मिला देंगे और इसको सीधा कर देंगे। यहाँ से सीधा करके और इसकी हम कटिंग कर देंगे पूरे की। तो देखिए, हमने बेल्ट की कटिंग कर ली है और इसमें हमें बाईस इंच की बेल्ट चाहिए चौड़ाई में, तो हम थोड़ा सा कपड़ा जोड़ लेंगे। अब इसमें से हम थोड़ा सा कपड़ा और निकाल लेते हैं, चार इंच कपड़ा, क्योंकि हमें मोहरी वगैरह में भी यूज़ करना है। बाकी के कपड़े से हम कलियां कट कर लेंगे। तो इस कपड़े को भी हम यहाँ से अलग कर देंगे। तो देखिए, अब हमने मोहरी और बेल्ट के लिए कपड़ा अलग कर लिया। हमारा जितना भी कपड़ा बचा है उसको हम इस तरीके से बिछा लेंगे टू फोल्ड में। टू फोल्ड में बिछाने के बाद अब हम क्या करेंगे कि ये अब हमारा दो मीटर से कम हो गया है, क्योंकि हमारा इसमें से कपड़ा निकल गया है। अब इसको हमने इस तरीके से बिछा लिया है और इसको बराबर कर लेंगे जहाँ से छोटा बड़ा है। अब यहाँ से निशान लगाएंगे हम आसन का आठ इंच पे, इस वाले कोने पे, और इसको हम चौड़ाई वाली साइड से लगा रहे हैं निशान को। और यहाँ से भी हम इसको आठ इंच पे ही लगाएंगे। आठ इंच पे लगाने के बाद और हम इस इंच टेप को इस तरीके से तिरछा करके रखेंगे। देखिए, यहाँ से और वो जो अभी निशान लगाया था और वहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए, हमने एक सीधी लाइन बराबर करके ड्रॉ कर दी है इस तरीके से। अब जैसे हमने इसकी ड्राफ्टिंग की है, सेम कटिंग करनी है हमको इसकी। तो देखिए, हमने इस तरीके से इंच टेप को रख के दिखा दिया है। ये कली की जो लेंथ है वो पार्ट से दो तीन इंच कम होगी, क्योंकि जो हम पार्ट की लेंथ रखेंगे वो थर्टी फाइव रखेंगे और ये जो टोटल सलवार है वो चालीस इंच की बनके हमारी तैयार होगी। अब इसको यहाँ से कटिंग करेंगे, तो इसीलिए हम पैंतीस इंच के पार्ट रखेंगे और जो हमारा मार्जिन वगैरह है वो सब कुछ मिला मिलू के हमारी सिल सिला के पूरी चालीस की हो जाएगी रेडी सलवार।
अब यहाँ से देखिए जैसे हमने इस पे ड्राफ्टिंग कर रखी है वो सेम हमें इसकी कटिंग करनी है वहीं तक सीधी। और कटिंग करने के बाद अब जहाँ से भी हमारे बंद पार्ट होंगे, ये वाला तो मेरा पूरा ही खुला है, लेकिन जो कली की जहाँ से प्लेटें डलेंगी वो वाली साइड उसकी बंद है, तो उसको हम ओपन कर लेंगे। अब तो देखिए यहाँ से हमारा ये कट चुका है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से इसको खोल देंगे, ये वाली साइड को हम खोल देंगे, इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। अब ये हो गई हमारी कली। अब हम क्या करेंगे कि इसको और इसकी लेंथ देख लेते हैं। तो देखिए हमारी जो लेंथ है ये हमारी बैठ रही है थर्टी थ्री और हमारे पार्ट की होगी थर्टी फाइव, तो हमारा थोड़ा बहुत ऊंची बैठेगी तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपकी बराबर बैठती है तो भी ठीक है और बराबर नहीं बैठती है तो भी ठीक है, क्योंकि उससे भी आपकी सलवार फिर भी बहुत अच्छी बनेगी। कटिंग हो गई है, अब पार्ट की कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए पार्ट के लिए हमने ब्लैक वाला कपड़ा लिया है। कपड़े को हम चार फोल्ड में बिछाएंगे इस तरीके से और आठ इंच के पार्ट रख के बाकी के कपड़े को हम अलग कर देंगे। ये हमारा आधा मीटर कपड़ा है। अब इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से पहले हम लेंथ देख लेते हैं इसकी। तो अभी हम फोल्ड करके आठ इंच लेंगे, खुलने के बाद सोलह इंच होगा वो। तो हम चौड़ाई से नाप रहे हैं क्योंकि इसमें से हमें कपड़ा कम करना पड़ेगा, ये काफ़ी ज़्यादा है थोड़ा सा चौड़ाई में। तो पहले हम इन दोनों पार्टों को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद फिर हम एक साइड को कपड़ा बचा देंगे। अब इस तरीके से इसको फोल्ड कर देंगे। देखिए फोल्ड करने के बाद सिर्फ हमें आठ इंच लेना है, बाकी के को साइड में बचा देना है। तो अभी थोड़ा ज़्यादा है तो थोड़ा और कम करके हम लेंगे। जैसे हम नॉर्मल पार्ट की कटिंग लेते हैं, हमारी छः इंच की मोहरी तैयार होगी, उसमें हमने ज़्यादा लिया है, एक इंच हमने सिर्फ ज़्यादा लिया है इसमें। अब इस एक्स्ट्रा कपड़े को हम अलग कर देंगे। देखिए इसलिए हमने निशान लगा दिया ताकि आपको दिखाई दे कि हम इतना कपड़ा इसमें से अलग कर रहे हैं। तो यहाँ से हम इसको खोल देंगे। अब खोलने के बाद हम सेंटर में से, तो देखिए हमारी पार्ट पैंतीस इंच के बैठ रहे हैं, थर्टी फाइव के। अब सेंटर में हम एक निशान लगा लेंगे चौक से, जिस पे हमारा डिजाइन आएगा। तो देखिए अब हम क्या करेंगे कि इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे सेंटर से बराबर करके और एक चौक से निशान लगा देंगे सीधा।
तो यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ करके इसको सीधा कर लेंगे हम। और कट लगा देंगे दोनों साइड को। तो देखिए दोनों साइड को कट लग चुके हैं। अब ये इसकी कटिंग तो हो गई है पूरी हमारी। और उसके बाद अब जो हमारा ये कपड़ा हमारा बचा हुआ था, क्योंकि हमने इसी कपड़े से टॉप भी बनाया था, तो ये बचा हुआ है, तो इसमें से हम एक चूड़ी की सहायता से एक गोल गोल सर्कल में कुछ पीस कट कर लेते हैं। और सर्कल हम अंदर से बनाएंगे, बाहर से नहीं, फिर बड़ा बन जाएगा। तो इसी से हमें डिज़ाइन देना है। तो आज की वीडियो कटिंग की ही है, सिलाई की हम अगली वीडियो में बताएंगे, तो प्लीज़ सिलाई को मिस मत कीजिएगा। और ये सलवार बनने के बाद बहुत ही प्यारी लगेगी। तो हमें उम्मीद है कि आपको हमारी कटिंग की वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और जो इसकी कटिंग का सिलाई की वीडियो का लिंक है हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। जिन्होंने कटिंग की वीडियो नहीं देखी उसका भी लिंक दे देंगे और सिलाई के वीडियो का भी लिंक दे देंगे। तो हम इसमें से बहुत सारे सर्कल ऐसे कट कर लेंगे, क्योंकि पार्ट पे कुछ ज़्यादा ही हमारे ये डिज़ाइन बनाएंगे तो उसमें सर्कल लगते हैं ज़्यादा। तो अब देखिए आप सिंगल करके भी मैंने उसको आठ फोल्ड में करके एक बार में बहुत सारे कट कर लिए। अभी मैं सिंगल सिंगल। तो वीडियो पसंद आए कटिंग की तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसकी सिलाई की वीडियो मिस मत करना। धन्यवाद।